कारोबारी सत्र में संस्थागत निवेशकों ने क्या किया है, F I S D I S का एक्शन कैसा रहा है। देखिए, एफ I S की सेलिंग इंटेंसिटी लगातार हम आपको बता रहे हैं, लेकिन साथ ही एक ही चीज़ ये भी समझ लीजिए कि सेलिंग इंटेंसिटी जो है वो होती हुई नजर आ रही है एफ I S की तरफ से, which is a positive. और इसके सामने डी I S लगातार खरीदारी यानी कि भारतीय बाजार पर अपना भरोसा जो है वो दिखा रहे हैं। आ, कल के अगर आ, सेशन की बात करें, कैश मार्केट में एफ I S ने करीब दो हज़ार नौ सौ इक्कीस करोड़ की बिकवाली के आंकड़े दिखाए हैं। वहीं डी I S की तरफ से एज यूजुअल जैसे हम देख रहे हैं सपोर्ट्स आते हुए दिख रहे हैं, लगातार खरीदारी डी I S ने कैश मार्केट में की है। एक हज़ार आठ सौ साठ करोड़ के करीब की खरीदारी डी I S की तरफ से आती हुई दिखी है। वायदा बाजार के आंकड़े, एफ I S ने करीब इंडेक्स फ्यूचर्स में सात सौ इकसठ करोड़ की बिकवाली की और इंडेक्स ऑप्शंस में चार हज़ार आठ सौ अड़तालीस करोड़ की खरीदारी के आंकड़े यहां पर आते हुए क्लियरली नजर आ रहे हैं। तो अगर आप देख सकते हैं कैश मार्केट में एफ I S की बिकवाली है, इंडेक्स फ्यूचर्स में एक छोटी बिकवाली एफ I S की तरफ से आती हुई, लेकिन D I S cash market में लगातार खरीदारी कर रहे हैं और इंडेक्स ऑप्शंस में भी एफ I S की तरफ से खरीदारी का आंकड़ा आता हुआ दिख रहा है। तो क्लियरली ये तो हुआ F I S D I S का एक्शन, संस्थागत निवेशकों का एक्शन। लेकिन आगे बढ़ते हैं और अब कल के कारोबारी सत्र को याद करते हैं और समझते हैं कि आज के जो संकेत विदेशी बाजार से आते हुए दिख रहे हैं उसका इम्पैक्ट डोमेस्टिक मार्केट्स पर क्या पड़ता हुआ दिख सकता है। ऑफ कोर्स गुरुवार का सेशन weekly expiry का सेशन भी है, तो ऐसे में भारतीय बाजार के लिए अब शुरुआती स्ट्रैटेजी आप क्या बनाएंगे। हमारे साथ मार्केट्स को समझाने के लिए ओपुलेंट एडवाइजर्स के ब्रजेश सिंह जुड़ गए हैं। ब्रजेश जी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका et now swadesh पर। कल हमने देखा गिरावट के साथ दिन भर बाजार में एक रेंज में कामकाज देखने को मिला। आखिरी घंटों में एक अटेम्प्ट Nifty ने एक खरीदारी करने का दिखाया, लेकिन उसके बाद भी कमजोरी के साथ ही क्लोजिंग देखने को मिली। कल के सेशन में सेक्टर स्पेसिफिक भी बिकवाली ही हावी रही। आज के लिए क्योंकि weekly expiry है, इंडेक्स पर आपकी राय क्या होगी शुरुआत में?
So good morning Mansi ji, no doubt जो आपने कहा मैं उसमें ही सहमत रहूंगा कि कल का सत्र अगर आप देखेंगे तो Nifty एक एक बहुत छोटे दायरे में ट्रेड कर रहा था, सत्तर अस्सी पॉइंट के दायरे में ट्रेड कर रहा था। लेकिन जो एक महत्वपूर्ण बात थी वो जो मैंने लगभग दो ढाई बजे के मार्केट में देखी वो ये थी कि Nifty स्पॉट और Nifty फ्यूचर का जो डिफरेंस था वो it was a discount of twenty six point, so that is not good for the market. और उसके बाद में आप नोटिस करेंगे कि Nifty उस टाइम पंद्रह हजार चार सौ चालीस से पंद्रह हजार चार सौ साठ के ऊपर था और फिर वहां से उसमें एक बिकवाली देखने को मिली थी। नो डाउट आते आते वो जो छब्बीस पॉइंट का डिस्काउंट था वो फिर भी तेरह पॉइंट और पंद्रह पॉइंट के आसपास में आके रह गया। तो मेरा ऐसा मत है कि पहले first half of the session आज का वो एक बिकवाली का रहेगा और अगर हम पंद्रह हजार दो सौ को होल्ड ऑन कर गए तो फिर हम देखेंगे कि फिर दोबारा उसमें एक, एक उछाल Nifty में देखने को मिलेगा। और क्योंकि आज weekly expiry भी है तो मेरा ऐसा मत है कि weekly expiry लगभग पंद्रह हजार चार सौ पचास से लेकर पंद्रह हजार पाँच सौ के बीच में होनी चाहिए। इंट्राडे की जैसे मैंने कहा कि पंद्रह हजार दो सौ का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगर उस वो होल्ड ऑन रहता है तो हम पुल बैक देख सकते हैं। हालांकि बाइंग का मैं राय नहीं दूंगा क्योंकि वॉलेटिलिटी है एक्सट्रीम अभी भी, तो बाइंग अभी ना करें, वेट एंड वॉच की पॉलिसी पर रखें। बैंक Nifty की अगर हम मैं बात करूं तो बैंक Nifty थोड़ा सा एज कम्पेयर टू Nifty से चार्ट से थोड़ा वीक है। बत्तीस हजार सौ और बत्तीस हजार चार सौ पचास ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है नीचे के लिए। और ऊपर की अगर मैं बात करूं तो तैंतीस हजार दो सौ पचास और तैंतीस हजार पाँच सौ अस्सी ये एक रेजिस्टेंस रहेगा। एक्सपायरी की अगर मैं बात करूं तो मेरा ऐसा मत है कि एक्सपायरी जो रहेगी वो लगभग यही लेवल पे रहनी चाहिए, बत्तीस हजार आठ सौ से लेके तैंतीस हजार तीन सौ के तैंतीस हजार तक के बीच में।
जी, फिर आज के लिए stock specific, sector specific recommendations क्या सुझा रहे हैं आप?
ओके, सो तो जैसे कि आपने नोटिस किया कि आ, कल के सत्र में मेटल स्टॉक्स में एक बिकवाली हावी थी, तो मैं उसी में से एक काउंटर जो नजर आ रहा है जो वीक है वो हिंद कॉपर है। ओवरऑल अगर हम ट्रेंड की अगर हम बात करें, कल के सत्र में हमने दिग्गजों को नया फिफ्टी वीक लो बनाते हुए देखा और और हिंद कॉपर की अगर मैं बात करूं तो इसने अपना पिछला स्विंग लो ब्रेक किया है विद ह्यूज वॉल्यूम। तो बिकवाली की ही सलाह रहेगी इसमें, और जो स्टॉप लॉस रहेगा वो आपका सत्तासी रुपीस का रहेगा। टारगेट की मैं बात करूं तो उन्यासी का टारगेट निकल के आ रहा है। जो दूसरी कॉल है वो हमारी एयू बैंक से है। नो डाउट एक पुल बैक दिखाया है लेकिन वो फिजल आउट हो गया। अगर हम ऑक्सीलेटर फ्रंट से देखें तो उन, उन्होंने इंडिकेशन जो है वो अभी भी लो हायर लोज फॉर्मेशन में ही ट्रेड कर रहे हैं। अगर हम प्राइस चार्ट की बात करें तो वो भी lower tops and lower bottom formation में ही ट्रेड कर रहे हैं। तो ऐसी कोई एक्टिविटी इसमें नहीं है कि इस कह सकें कि इसमें कोई पॉजिटिविटी दिख रही है। तो मौजूदा स्तर पे बेचने की ही सलाह रहेगी। छह सौ बारह का हम स्टॉप लॉस लेके चलेंगे, पाँच सौ अस्सी का हमारा टारगेट रहेगा।
लिए राय दो स्टॉक स्पेसिफिक रिकमेंडेशन, एक हिंदुस्तान कॉप और साथ ही यहाँ पर एयू स्मॉल फाइनेंस पर राय आती हुई ब्रजेश जी की तरफ से दिख रही है। इनफैक्ट अगर स्पेसेस की बात करें, मेटल स्पेस में Nifty मेटल इंडेक्स करीब दो सौ तीस अंक टूट कर गिरता हुआ दिखा था। ब्रजेश जी शुक्रिया आपका आपके रिकमेंडेशन हमें बताने के लिए। हिंद कॉपर में अगर आप देखें उन्यासी के टारगेट्स को ध्यान में रखें, स्टॉप लॉस सत्तासी का, सेल कॉल इनिशिएट करने की राय। वहीं एयू स्मॉल फाइनेंस में भी कल के सत्र में हमने कमजोरी के साथ ट्रेड देखा था और इसी के चलते कमजोरी और ज्यादा गहराती हुई नजर आ सकती। पाँच सौ अस्सी के टारगेट्स को ध्यान में रखें, छह सौ बारह का स्टॉप लॉस, कल दो प्रतिशत ये स्टॉक टूटता हुआ हमने देखा था। चलिए आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि आज खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं जिस पर हमें नजर रखनी है। बताने के लिए सौमित हमारे साथ जुड़े हैं। सौमित गुड मॉर्निंग, बताएं कौन सी खबरें हैं आज फोकस में?
Good morning. पहले तो बजाज ऑटो फोकस में रहेगा। कंपनी ने पहले अपना जो बोर्ड मीट रखा था बायबैक के लिए उसको डिफर कर दिया था और अब कल फ्रेश अनाउंसमेंट आया है जहां पे कंपनी बोर्ड मीट करने वाली है जून सत्ताईस को uh, वापस से बायबैक कंसिडर करने के लिए, तो ये स्टॉक फोकस में रहेगा। उसके अलावा काफ़ी सारे क्रूड रिलेटेड स्टॉक जैसे कि Asian Paints, Apollo Tyres, O N G C focus में रहेंगे क्योंकि ब्रेंट क्रूड करीब एक सौ नौ डॉलर प्रति बैरल के आसपास पहुंच चुका है। ये जो लेवल दिख रहा है हमें ब्रेंट क्रूड का वो लोएस्ट है पिछले एक महीने में और अब तक सो फार अगर हम जून महीने में देखेंगे तो ब्रेंट क्रूड में करीब ग्यारह परसेंट का करेक्शन हमें देखने को मिला है, जो कि मंथली बेसिस में फर्स्ट टाइम ड्रॉप है पिछले छः महीने में। और इसका जो अभी रीसेंट ड्रॉप जो हमें देखने को मिला है वो इसलिए है क्योंकि एक फियर है मार्केट में, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमी स्लो डाउन हो जाएगी, जिसकी वजह से डिमांड पे एक इम्पैक्ट आ सकता है। इसी कारण क्रूड में करेक्शन दिखा है और क्रूड रिलेटेड स्टॉक्स इसी दम पे फोकस में रहेंगे। वोडाफोन आइडिया फोकस में रहेगा। कंपनी ने प्रमोटर वोडाफोन पी एल सी से करीब चार सौ छत्तीस करोड़ रुपीस रेस करने की बात की है। अब ये फंड रेजिंग इधर इक्विटी या वारंट इशू करके किया जाएगा और जो प्राइस पे ये फंड रेजिंग होगी वो ten rupees ten point two rupees per share पे होगा, जो कि ट्वेंटी परसेंट प्रीमियम पे है करंट मार्केट प्राइस के सामने। उसके अलावा कंपनी ने ये भी कहा है कि कुछ आठ हज़ार करोड़ के डिमांड उन्हें डी ओ टी से आए थे जो ए जी आर प्रोविजन में नहीं थे, बट उन्होंने फोर ईयर्स का मोराटोरियम लिया है उसमें और ये ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से वो पेमेंट करेंगे हम इस अमाउंट का सिक्स इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। उसके अलावा बालकृष्ण इंडस्ट्रीज फोकस में रहेगा। कैटरपिलर एक ग्लोबल कंपनी है जिसे बेलवेदर माना जाता है ग्लोबल इंडस्ट्रियल इकोनॉमी का, और उसमें उसके शेयर प्राइसेस में अच्छा खासा ड्रॉप दिखा था क्योंकि रिसेशन के फियर्स मार्केट में है। और याद रखिएगा बालकृष्ण एक सप्लायर है कैटरपिलर के लिए और बालकृष्ण वन थर्ड ऑफ जो रेवेन्यू है उसका वो ऑफ हाईवे टायर टायर से जनरेट करता है। और अगर रिसेशन आती है ग्लोबल इकोनॉमी में तो ये ऑफ हाईवे टायर्स टायर्स का जो डिमांड है उस पर भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। एक्रेसल फोकस में रहेगा क्योंकि कंपनी ने ये कहा है कि कंपनी जो सप्लाई करती थी आइकिया को वो अगस्त से डबल हो जाएगी। जो सप्लाई अग्रीमेंट चालू होगी वो अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी टू से चालू होगी, जहाँ पे वो नॉर्मल सेल से ज़्यादा अब सप्लाई करेंगे आइकिया को। ग्लैनमार्क फार्मा क्योंकि यू एस एफ डी ए ने फॉर्म चार सौ तिरासी इशू किया है कंपनी के बद्दी प्लांट में और सिक्स ऑब्जर्वेशंस उन्होंने दिए हैं अभी तक के लिए। आ, उसके अलावा क्वेस्टकॉर्प और ऑलसेक, अभी एक ऑलसेक क्वेस्टकॉर्प की सब्सिडरी है जहां पे वो इकहत्तर परसेंट स्टेक ओन करती है, बट क्वेस्टकॉर्प ने ये कहा है कि वो ऑलसेक को अपने साथ मर्ज करने वाली है। अब जो मर्जर रेशियो उन्होंने डिसाइड किया है वो है चौहत्तर शेयर्स क्वेस्टकॉर्प के दिए जाएंगे for every hundred shares of Allsec. और अगर हम करंट मार्केट प्राइस के सामने उसको कंपेयर करें तो करीब पब्लिक शेयर होल्डर्स जो है ऑलसेक के उन्हें सिक्स परसेंट प्रीमियम मिल रहा है इस डील में। और आखिर में जी पी टी इंफ्रा भी फोकस में रहेगा। एक स्मॉल कैप कंपनी है, उन्होंने ऑर्डर विन अनाउंस किया है करीब दो सौ बानवे करोड़ का।
सौमित, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरें हमें बताने के लिए। तो खास तौर से तमाम खबरें और तमाम स्टॉक्स इन खबरों के दम पर फोकस में रहेंगे। बजाज ऑटो पर फोकस कीजिएगा क्योंकि सत्ताईस जून को कंपनी बोर्ड बैठक करने जा रही है जिसमें बायबैक प्रस्ताव को लेकर इस बोर्ड बैठक में विचार किया जाएगा। याद रखिए बायबैक डिसीजन को चौदह जून को डिफर किया गया था और अब वापस ये बैठक सत्ताईस जून को होने जा रही है जिसमें बायबैक को लेकर विचार किया जाएगा। तो बजाज ऑटो फोकस में ज़रूर रहेगा और इस बोर्ड मीट पर भी नजर रहेगी जो कि सत्ताईस को होने जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं कि ब्रोकरेज हाउसेस के रडार पर कौन सी रिपोर्ट्स हैं। बताने के लिए वामाक्षी हमारे साथ जुड़ गई हैं। वामाक्षी, गुड मॉर्निंग, बताएं ब्रोकरेज रिपोर्ट्स कौन सी हैं?
Well good morning Mansi. शुरुआत करते हैं हम हीरो मोटोकॉर्प से। तो बैंक ऑफ अमेरिका ने उनकी राय को अपग्रेड किया है, न्यूट्रल की राय से उन्होंने खरीदारी की राय दी है और लक्ष्य रखा है तीन हज़ार प्रति शेयर का। अर्निंग्स में एक अच्छा रिबाउंड आने की उम्मीद है। वो एक्सपेक्ट रहे करीब पच्चीस प्रतिशत कैगर एफ वाई ट्वेंटी टू से लेकर एफ वाई ट्वेंटी फोर तक। इवन जो वॉल्यूम्स है उसमें भी एक अच्छी रिकवरी आने की उम्मीद है। टू व्हीलर इंडस्ट्री वाइड एक डिमांड में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट आ रहा है और ई वी शिफ्ट से हीरो के एंट्री बाइक्स पोर्टफोलियो पर ज़्यादा असर नहीं नजर आ रहा है और इसी के चलते बैंक ऑफ अमेरिका ने हीरो मोटोकॉर्प की रेटिंग को अपग्रेड किया है और खरीदारी की राय दी है। और आखिर में फोकस करिएगा टाटा स्टील पर। जे पी मॉर्गन ने ओवरवेट की राय बरकरार रखी और लक्ष्य रखा एक हज़ार चार सौ प्रति शेयर शेयर का। जो नेट डेट है वो करीब पचास प्रतिशत कम है और आगे चलते हुए भी ये गिर सकता है। बैलेंस शीट भी पिछले दस साल के मुकाबले काफ़ी मजबूत नज़र आ रही है और रिसेशन के फियर्स के चलते, मंदी के चलते स्टील और मेटल स्टॉक्स में काफ़ी भारी गिरावट आ चुकी है और उनका मानना है कि ये स्टील मार्केट की जो चुनौतियां हैं वो एक वन ऑफ है और आगे चलते स्थिति सुधरने की उम्मीद कर रहे हैं और इसी के चलते जे पी मॉर्गन ने टाटा स्टील पर ओवरवेट की राय बरकरार रखी।
ऑलराइट, तो चलिए टाटा स्टील पर जे पी मॉर्गन की ओवरवेट की राय है जिस पर हमें नज़र रखनी होगी। और वामाक्षी, शुक्रिया आपका ये सारी ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हमें बताने के लिए। इन ब्रोकरेज रिपोर्ट्स और खबरों वाले शेयर्स पर तो नज़र रहेगी, इक्विटी मार्केट्स पर नज़र रहेगी, लेकिन साथ ही कमोडिटी मार्केट्स का हाल क्या है आइए ये समझ लेते हैं। कमोडिटी मार्केट पर कहाँ नज़र रखनी है रणनीति बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं H D F C securities के तपन पटेल। तपन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका et now swadesh पर। शुरुआत क्रूड से ही करना चाहूँगी क्योंकि कच्चे तेल की चाल में हम देख रहे हैं एक जो उबाल देखने मिला था वो बिल्कुल थमता हुआ नजर आ रहा है। एक सौ सात डॉलर तक जाने के बाद थोड़ा सा संभलता हुआ क्रूड जरूर दिखा है, लेकिन अब भी वॉलेटाइल ही है। डिमांड को लेकर चिंताएं अब भी कायम है। क्या लगता है कच्चे तेल की चाल, स्ट्रैटेजी क्या बिल्डअप करनी चाहिए?
जी गुड मॉर्निंग। जी बिल्कुल, जैसा मैंने बताया कि वॉलेटिलिटी काफ़ी है क्रूड ऑयल में फिलहाल के लिए, और लास्ट वीक में जो प्लंज आया था उसके बाद कल के सेशन में भी हमको गिरावट देखने मिली थी और आ, कल इवनिंग सेशन में हमने थोड़ी बहुत रिकवरी देखी थी प्राइस में, लेकिन मुझे लग रहा है कि डिमांड कंसर्न्स अभी भी ज़्यादा रहेंगे प्राइस पे, और जो ओवरऑल टाइट सप्लाई की सिचुएशन है उसके सामने डिमांड की जो चिंता है वो हावी अभी रह रही है। जो रिसेशन की चिंता है उसके कारण जो है प्राइस में करेक्शन फिलहाल आ रहा है। तो मुझे लग रहा है सेल ऑन राइज की रणनीति यहाँ पे कंटिन्यू रखनी चाहिए। क्रूड ऑयल में थोड़ा थोड़ा भी उछाल आता है यहाँ से भी तो सेल करना चाहिए। क्रूड ऑयल जुलाई कॉन्ट्रैक्ट जो है वो आठ हज़ार चार सौ सत्तर के लेवल से सेल करना चाहिए। टारगेट आठ हज़ार एक सौ पचास, स्टॉप लॉस जो है वो आठ हज़ार छः सौ दस का रख के क्रूड ऑयल में सेल कर सकते हैं।
चलिए, ये राय आपको मिलती हुई कच्चे तेल की चाल पर सेल कॉल इनिशिएट कर सकते हैं। एट वन फाइव जीरो के टारगेट्स घरेलू मार्केट में अगर हम देखें यहाँ पर गिरावट ही नजर आ रही है और साथ ही ब्रेंट क्रूड भी जिस तरह से कमजोरी दिखा रहा है, एक बार सेल कॉल इनिशिएट करने की राय आठ चार सौ सत्तर के लेवल्स पर बिकवाली कीजिएगा। लेकिन तपन, साथ ही बुलियन मार्केट की अगर बात करें, सोने चांदी की चाल ट्रेंड जिस तरह से दिख रहा है, आपकी राय वहां पर क्या होगी?
जी, बुलियन मार्केट में हमने देखा कि प्राइसेस जो है ओवरऑल एक पकड़ के चल रहे हैं। नो डाउट रेंज जो है वो काफ़ी लोअर रेंज है, लेकिन गिरावट भी जो है वो लिमिटेड है, क्योंकि एक साल जो रिसेशन की चिंता है उसके कारण सेफ एंड बाइंग जो है वो नीचे से आ जाती है। लेकिन अपसाइड कैप है क्योंकि यू एस फेड का जो अग्रेसिव स्टांस है कि वो और ज़्यादा रेट हाइक कर सकते हैं इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, जिस कारण बाइंग जो है मेनली डॉलर इंडेक्स और बॉन्ड्स में देखने को मिल रही है, और जिस कारण गोल्ड और सिल्वर दोनों की जो डिमांड है वो कैप है। तो मुझे लग रहा है ये प्राइस रेंज जो है कंटिन्यू रह सकती है, लेकिन ओवरऑल जो है वो बाय एंड डिप्स का ही ट्रेंड रखना पड़ेगा, क्योंकि एक तरफ रुपये डेप्रिशिएट का भी यहाँ पे हमको फायदा मिल सकता है इंडियन टर्म्स में। तो मुझे लग रहा है गोल्ड में बाय एंड डिप्स रख सकते हैं, पचास हज़ार आठ सौ के लेवल से गोल्ड अगस्त कॉन्ट्रैक्ट में बाय कर सकते हैं, इक्यावन हज़ार दो सौ का टारगेट, स्टॉप लॉस जो है पचास हज़ार छः सौ का रख के गोल्ड में बाय कर सकते हैं। सिल्वर जो है वो बेस मेटल के साथ काफ़ी वॉलेटाइल रह सकती है, तो सिल्वर में ट्रेडिंग ही रखें और जो लोअर रेंज पे सिल्वर में बाय करते हैं, लेकिन अदरवाइज आज के दिन के लिए मुझे लग रहा है गोल्ड में बाय कर सकते हैं।
लिए राय गोल्ड और सिल्वर पर, लेकिन साथ ही बेस मेटल्स में भी उतार चढ़ाव नजर आ रहे हैं। तो अपन बेस मेटल्स में कोई पर्टिकुलर पिक जो आप चुनना चाहेंगे?
जी, बेस मेटल से फिलहाल डिमांड कंसर्न्स है, मेन तो चाइना की तरफ से डिमांड रिकवरी जो आनी चाहिए पोस्ट कोविड की वो भी आई नहीं है, इकोनॉमिक डेटा सपोर्टिव नहीं है, जिसके कारण प्राइस जो है वो अंडर प्रेशर है। खास करके कॉपर में गिरावट काफ़ी हमने आते हुए देखी है, और बाकी मेटल्स की बात करें तो उसमें जिंक और एल्यूमिनियम दोनों में डाउन साइड कैप है, आ, लेकिन अभी भी जो ट्रिगर जो आया है बाइंग का वो भी इनफ नहीं है। जिंक में नो डाउट टाइट सप्लाई है, इसका फायदा आगे जाके मिलता है, लेकिन ट्रेडिंग के लिए फिलहाल मुझे लग रहा है कॉपर में ही ट्रेड करना चाहिए, कॉपर में सेल ऑन राइज करना चाहिए। सात सौ बत्तीस के लेवल से कॉपर में सेल कर सकते हैं, टारगेट सात सौ पच्चीस और स्टॉप लॉस जो है वो सात सौ छत्तीस का रख के कॉपर में सेल कर सकते हैं।
वाली की राय कॉपर में सेवन ट्वेंटी फाइव के टारगेट से यहाँ पर सात सौ छत्तीस का आपको स्टॉप लॉस मानकर चलना है। तो शुक्रिया कमोडिटी मार्केट्स पर अपना नजरिया हमें बताने के लिए।